Welcome to my channel. आज हम पढ़ने वाले हैं डिज़ाइन ऑफ की के बारे में। इसके पहले मैंने जो पढ़ाया है वो पढ़ाया है की क्या होता है, की के कौन कौन से क्लासिफिकेशन है। सिस्टमेटिक तरीके से डायग्राम के द्वारा मैंने उसमें बता दिया आपको। विड्थ कैसे निकालते हैं, थिकनेस कैसे निकालते हैं, इन सब के बारे में आपको बताया हुआ है। रेक्टेंगुलर की क्या होती है, स्क्वायर की क्या होता है, इनमें डिफरेंस बताया मैंने। इसके अलावा Feather key भी बताया मैंने आपको, और उसमें मैंने आपको sunk key के बारे में बताया हुआ है। अब हम पढ़ने वाले हैं आज डिज़ाइन ऑफ की। इसमें key की डिजाइन करना हम सीखेंगे। सबसे पहले की के लिए हम अगर बात करें तो की जो अटैच होता है वो एक की एक माइल्ड स्टील का बना हुआ छोटा पार्ट होता है, जो कि शाफ्ट और हब में हम लोग उसको अटैच किया जाता है, जो कि रिलेटिव मोशन के लिए काम आता है। अगर कोई शाफ्ट रोटेट कर रही है तो रोटेट करने के लिए हम उसमें की को अटैच करते हैं, जिसके द्वारा वो आपस में रिलेटिव मोशन करता रहे। अब जो इसका डायग्राम बनाना है आपको, डायग्राम आपको ये डायग्राम बनाना है। ये डायग्राम है की का, की के लिए। फर्स्ट डायग्राम जो बनाया हुआ है ये साइड व्यू डायग्राम बना हुआ है, जिसमें हमारे पास शाफ्ट का डायमीटर डी है, शाफ्ट और जो की की लंबाई है वो एल है। ये जो है ये शाफ्ट है और ऊपर जो लगी हुई है वो की है। इसके अलावा इसका क्रॉस सेक्शन डायग्राम बना हुआ है। क्रॉस सेक्शन डायग्राम में ये आपको दिख रहा है शाफ्ट है, और ये ऊपर जो दिख रही है आपको ये दिख रही है की। दो चीजें लगी हुई है, की लगी हुई है और ये शाफ्ट। शाफ्ट जो रोटेट कर रही है वो इस टाइप डायरेक्शन में रोटेट कर रही है। इसमें हमारे पास की में दो फोर्स लग रहे हैं, एक लग रहा है शियर फोर्स, दूसरा लग रहा है क्रशिंग फोर्स। तो क्रशिंग फोर्स के लिए हम टेंजेंशियल फोर्स भी बोल सकते हैं। तो हमारे पास जो शियर फोर्स लग रहा है वो लग रहा है एफ, जो कि इस डायरेक्शन से भी लग रहा है और एक इस डायरेक्शन से भी लग रहा है, जो कि आपको डायग्राम में दिख रहा है की में। इसके अलावा जो, जो टेंजेंशियल फोर्स लग रहा है या क्रशिंग फोर्स लग रहा है वो लग रहा है हमारे पास एफ वन ऊपर से और एफ वन नीचे से। जितना फोर्स ऊपर से लग रहा है उतना फोर्स नीचे से भी लग रहा है। इसके अलावा हम जानेंगे इसमें की का जो ये होता है हिस्सा, यहाँ से यहाँ तक का डायमेंशन होता है, ये होता है विड्थ ऑफ की, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई हुई है। एंड जो इसकी मोटाई होती है की की, वो हम लोग इस टाइप से नोट करते हैं, ये कि आपको दिखाया हुआ है की की मोटाई थिकनेस है। तो हमारे पास ये की का डायग्राम है, की का डायग्राम में ये डायरेक्शन रोटेशन मोड बताया गया है। ये की लगी हुई है, ये शाफ्ट है। इसके अलावा इसमें हमारे पास जो फोर्स लगता है, एक लगता है शियर फोर्स जो कि एफ लग रहा है आपको दिखाया गया है, और एक लगता है टेंजेंशियल फोर्स या क्रशिंग फोर्स जो अप एंड डाउन से लग रहा है। एंड इसका विड्थ है डब्लू है और थिकनेस जो है वो टी है। इसका डायग्राम देखने के बाद अब इसके हम डिजाइन पढ़ेंगे। अब की के जो यूज होते हैं उसके बारे में बताया गया है। Let T equal to T जो होता है वो होता है torque transmitted by the shaft. Shaft के द्वारा जो टॉर्क ट्रांसमिट होती है उसको हम टी से डिनोट करते हैं। टी जो होता है वो होता है torque transmitted by the shaft. Second है एफ। एफ जो होता है वो होता है tangential force acting at the circumference of the shaft. Circumference of the shaft के अकॉर्डिंग उसका जो टेंजेंशियल फोर्स है उसको हम एफ से डिनोटेड करते हैं।
डी होता है डायमीटर ऑफ शाफ्ट, शाफ्ट का डायमीटर। एल होता है लेंथ ऑफ की, की की लंबाई। और डब्ल्यू जो होता है वो होता है विड्थ ऑफ की, की की चौड़ाई, हिंदी बोल सकते हैं, इंग्लिश में विड्थ बोल सकते हैं। टी होता है थिकनेस ऑफ की, की की मोटाई या थिकनेस ऑफ की बोल सकते हैं। दो इसमें स्ट्रेस यूज होती हैं, tau and sigma C. Tau जो होता है वो होता है शियर स्ट्रेस और सिग्मा सी होता है वो होता है crushing stress for the material of the key. Key कौन सा मटेरियल का बना हुआ है उस पर जो स्ट्रेस लग रही है वो शियर एंड क्रशिंग स्ट्रेस लगी हुई है। तो इतने डायमेंशन जो है वो डायमेंशन का यूज हो रहा है। T torque transmitted by the shaft, F है tangential force acting at the circumference of the shaft, D है diameter of the shaft, L है length of key, W width of key, T thickness of key and tau and sigma C है shear and crushing stress for the material of the key. Next सबसे पहले इसमें लाया गया है considering shearing of the key, the tangential shearing force acting at the circumference of the shaft. सबसे पहले हम इसमें शियरिंग फोर्स के द्वारा शियरिंग फोर्स निकालेंगे। तो शियरिंग फोर्स जो है वो मैंने आपको पहले बताया है, एफ जो फोर्स लग रहा है वो शियरिंग फोर्स लग रहा है। एफ का फार्मूला होता है F equal to area resisting shearing into shear stress. तो हम एरिया निकालेंगे अगर की का तो लेंथ है और विड्थ है तो एल इंटू डब्ल्यू आ जाएगा, और जो स्ट्रेस कौन सी लग रही है, शियर स्ट्रेस लग रही है तो टाउ आ जाएगा, तो L into W into tau आ जाएगा। अब इसमें अगर हम टार्क निकालते हैं, ये तो निकाला है एफ, एफ है शियरिंग फोर्स, शियरिंग फोर्स अगर निकालना तो एरिया हो जाएगा इंटू शियर स्ट्रेस हो जाएगा। एरिया हम निकालेंगे एल इंटू डब्ल्यू के द्वारा, उसके अलावा टाउ भी लगा देंगे तो हमारे पास ये हो जाएगा फार्मूला एफ शियरिंग फोर्स का। अब इसमें हमारे पास टार्क निकालते हैं शाफ्ट का, तो टार्क का फार्मूला होता है T equal to F into D by two. तो हम क्या करेंगे, जो एफ है, एफ की जगह पे ये वाला पुट कर देंगे वैल्यू, एफ की जगह पर यहाँ से उठा करके यहाँ रख देंगे। T equal to F into D by two है तो यहाँ रखेंगे तो हो जाएगा L into W into tau into D by two. तो ये इक्वेशन नंबर वन हो जाएगी। टी अगर निकालेंगे तो टी इक्वल टू हो जाएगा F into D by two मतलब L into W into tau into D by two. ये हो जाएगा टार्क शियरिंग स्ट्रेस के लिए। नेक्स्ट हम करेंगे इसमें considering crushing of the key, key के लिए क्रशिंग स्ट्रेस के लिए करेंगे the tangential crushing force acting at the circumference of the shaft. तो क्रशिंग फोर्स रहेगा वो हमारे पास एफ वन रहेगा, यहाँ पर एफ वन रहेगा, एफ नहीं रहेगा, एफ वन रहेगा, एफ वन इक्वल टू रहेगा area resisting crushing into crushing stress, जो जहां पर क्रशिंग लग रहा है उसका एरिया इंटू क्रशिंग स्ट्रेस रहेगा। तो क्रशिंग लग रही है हमारे पास, तो फोर्स लग रहा है क्रशिंग फोर्स, वो हमारे पास अप एंड डाउन पर लग रहा है। अगर हम देखें तो शाफ्ट में की इस टाइप से लगा हुआ है, इसमें अप और डाउन लग रहा है हमारे पास, इसमें हमारे पास ये थिकनेस आ जाएगी और इसकी लेंथ आएगी। तो हमारे पास इसमें फार्मूला बन जाएगा L into T by two into sigma C.
आधी थिकनेस पर पड़ रहा है की, तो इसलिए हमारे पास टी बाई टू आया, तो L into T by two into sigma C, ये एफ की वैल्यू आ गई। टार्क आपको मालूम है formula, torque transmitted by the shaft होता है T equal to F into D by two. F की वैल्यू हम यहाँ से पुट कर देंगे तो आ जाएगा L into T by two into sigma C into D by two, तो ये आ जाएगा टार्क, इक्वेशन नंबर सेकेंड हो जाएगी। अब दोनों इक्वेशन में हम लोग लेंथ निकालेंगे, फर्स्ट इक्वेशन में लेंथ निकालेंगे, सेकंड में लेंथ निकालेंगे। अब जो लेंथ बड़ी होगी वो कहलाएगी लेंथ ऑफ की, यही इसकी डिजाइन होती है। तो आपको इसमें दो, दो फार्मूले याद करना है, एक फार्मूला क्रशिंग के लिए करना है, क्रशिंग के लिए ये वाला फार्मूला करना है T equal to L into T by two into sigma C into D by two, इससे हम लोग एल निकालेंगे। दूसरा करना है आपको, दूसरा करना है ये वाला formula T equal to F into D by two, मतलब L into W into tau into D by two, इससे भी एल निकालोगे, इसके द्वारा एल निकालोगे हैं, और इसके अलावा इससे भी एल निकालोगे। दोनों को एल निकालने के बाद जो ग्रेटर देन हो लंबाई वो कहलाएगी लेंथ ऑफ की। तो इसमें लेंथ ऑफ की निकालनी पड़ती है, तो आ जाएगा लेंथ ऑफ की, लेंथ ऑफ की आ जाएगा। इस टाइप से हम डिजाइन ऑफ की करेंगे। अब इसके बाद इसका हम न्यूमेरिकल पढ़ेंगे।